तो हेलो स्टूडेंट, अगर आप कक्षा दसवीं या बारहवीं के छात्र हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि बिहार बोर्ड जो है परीक्षाओं से को लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट करने जा रही है और सभी छात्रों को इसके बारे में जानना जरूरी है। छात्रों लगातार जो है रिकॉर्ड समय में दसवीं और बारहवीं की परीक्षाओं के नतीजे जारी कर एक नई उपलब्धि हासिल करने वाला जो बिहार है, बिहार बोर्ड जो है जल्द ही एक ऐसा कदम उठाने जा रहा है जिसके बाद परीक्षा के दौरान फर्जी मुन्ना भाई की एंट्री लगभग खत्म हो जाएगी। इसके लिए बिहार बोर्ड ने फैसला किया है कि सभी हाई स्कूलों में बायोमेट्रिक मशीनें लगाई जाएंगी। जी हां छात्रों, बायोमेट्रिक मशीनें जो है वो लगाई जाएंगी। साथ ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम लागू किया जाएगा, जिससे परीक्षा में फर्जी फोटो डालने वालों को तुरंत पकड़ा जाएगा। बिहार बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर ने कहा कि नौवीं और ग्यारहवीं में रजिस्ट्रेशन के लिए फॉर्म भरने और मैट्रिक और इंटर परीक्षा फॉर्म भरने के समय फिंगरप्रिंट लिया जाएगा। इसके लिए राज्य भर के सभी माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों में बायोमेट्रिक मशीनें लगाई जाएंगी। बिहार बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर ने बिहार बोर्ड की आगामी तैयारियों के बारे में कहा कि बिहार में मैट्रिक और इंटर की परीक्षाओं में भी जो है अभी भी बड़ी संख्या में मुन्ना भाई पकड़े जाते हैं। हमारा प्रयास है कि पूरी व्यवस्था को इतना मजबूत बनाया जाए कि फर्जी छात्र परीक्षा में शामिल ना हो सके। बिहार बोर्ड ने साफ कर दिया है कि जल्द ही राज्य के सभी हाई स्कूलों में बायोमेट्रिक मशीन लगा दी जाएगी, जिसमें नौवीं से बारहवीं तक के सभी छात्रों के फिंगरप्रिंट लिए जाएंगे। बिहार बोर्ड के मुताबिक इस तरह बोर्ड के पास करीब साठ लाख छात्रों के फिंगरप्रिंट रिकॉर्ड उपलब्ध होंगे। बोर्ड के मुताबिक ये फिंगरप्रिंट नौवीं और ग्यारहवीं में रजिस्ट्रेशन के दौरान और मैट्रिक और बारहवीं में परीक्षा फॉर्म भरने के दौरान लिए जाएंगे। इसके अलावा इसी सत्र से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लागू किया जाएगा, जिसमें फर्जी फोटो लगाकर परीक्षक की पहचान आसानी से की जा सकेगी। इससे बड़ा बदलाव होने वाला है, यानी छात्रों का आधार वेरिफिकेशन जो है, इससे प्रमाण पत्र में आई त्रुटि को आसानी से ठीक किया जा सकता है। देखिए, पूरे बिहार बोर्ड को कंप्यूटराइज्ड कर दिया गया है। ऑनलाइन पंजीकरण और परीक्षा फॉर्म भरने के लिए सभी स्कूलों को कंप्यूटर उपलब्ध कराए गए हैं। इससे अब स्कूल प्रशासन को राहत मिली है। समय समय पर स्कूल प्रशासन की देखरेख में फॉर्म भरे जा रहे हैं। अब हर स्कूल में कंप्लीट कंप्यूटर सेटअप है। प्रदेश के पाँच हजार माध्यमिक व उच्च माध्यमिक विद्यालयों को कंप्यूटर दिए गए हैं। अब सभी स्कूलों को डिजिटल कंटेंट दिया जाएगा। ऐसा हर विषय में होगा। इसके लिए तैयारी शुरू कर दी गई है। यह इसी सत्र के कैलेंडर से लागू होगा। जरूरत पड़ने पर स्कूलों में कंप्यूटरों की संख्या भी बढ़ाई जाएगी। ऐप के माध्यम से बच्चों को डिजिटल सामग्री भी उपलब्ध कराई जाएगी। बिहार बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर ने कहा कि हर साल मुन्ना भाई अभी भी मैट्रिक और इंटर के परीक्षा में पकड़े जा रहे हैं।
हमें इसे मिटाना है। परीक्षा प्रणाली को इतना मजबूत बनाया जाएगा कि फर्जी छात्र परीक्षा में शामिल ही ना हो सके। इसके लिए इसी सत्र से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लागू किया जाएगा। इसके साथ ही फर्जी फोटो लगाकर परीक्षा देने वालों को तुरंत पकड़ा जाएगा। इसके अलावा अब आधार वेरिफिकेशन भी किया जाएगा। इससे प्रमाण पत्र में त्रुटि के मामले में आसानी से सुधार हो जाएगा।